नमस्कार दोस्तों, चलिए आपको ले चलती हूँ भारत के दिल में, यानी कि भारत के मध्य में स्थित मध्य प्रदेश के एक प्यारे से शहर में। वैसे तो मध्य प्रदेश अपनी प्राकृतिक सुंदरता और ऐतिहासिक मंदिरों के लिए जाना जाता है। वैसे ही मध्य प्रदेश देवी अहिल्या माता की नगरी इंदौर में कई देवी देवताओं के छोटे बड़े मंदिर मिलते हैं। इनमें से कुछ खास मंदिर ऐसे हैं जो इंदौर शहर की पहचान बने हुए हैं। साथ ही ये मंदिर ऐतिहासिक रूप से भी पहचान लिए हुए हैं, जिनकी अपनी अपनी मान्यताएं हैं और ये भक्तों की आस्था से भी जुड़े हुए हैं। आज हम ऐसे ही पांच मंदिरों के बारे में जानेंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल में अंत तक बने रहिए। मान्यताओं के अनुसार खजराना गणेश मंदिर जो अपने चमत्कारों के लिए भक्तों के बीच काफ़ी लोकप्रिय है। इस मंदिर से जुड़ी मान्यता है कि यहाँ के एक स्थानीय पंडित मंगल भट्ट जी हुआ करते थे, जिनके स्वप्न में भगवान गणेश जी ने दर्शन दिए और साथ ही जमीन में जहाँ उनकी मूर्ति थी उस स्थान के बारे में भी उन्होंने बताया। पंडित जी ने अपने स्वप्न की बात रानी अहिल्याबाई को बताई, जिसके बाद रानी अहिल्याबाई होलकर ने इस बात को गंभीरता से लिया और स्वप्न के अनुसार उस जगह पर खुदाई करवाई। खुदाई करवाने पर ठीक वैसे ही भगवान गणेश जी की मूर्ति प्राप्त हुई जैसा कि पंडित जी ने बताया था। और ऐसा माना जाता है कि औरंगजेब से मूर्ति की रक्षा के लिए मूर्ति को कुएं में छिपा दिया गया था और 1735 में इसे कुएं से बाहर निकालकर देवी अहिल्या माता द्वारा मंदिर में मूर्ति की स्थापना की गई। फिर ये मंदिर एक छोटी झोपड़ी से एक विशाल मंदिर में और साथ ही शहर में सबसे प्रतिष्ठित मंदिर के रूप में विकसित हुआ। भक्तों की आस्था का ये पावन स्थान है। यहाँ पर संतान कामना, धन की ख्वाहिश, नौकरी की जरूरत से लेकर विद्या और बुद्धि तक का वरदान भक्तों को इस मंदिर में आकर मिलता है। इस मंदिर में स्वयंभू गणपति अपने भक्तों की हर मनोकामना पूरी करते हैं। माना जाता है इस मंदिर में उल्टा स्वास्तिक बनाने से हर मुराद पूरी हो जाती है। एक अन्य मान्यता है कि मंदिर की तीन परिक्रमा लगाते हुए धागा बांधने से भी इच्छा पूरी होती है। इसी तरह शहर की सीमा से लगे होलकर कालीन देवगुराड़िया शिव मंदिर भक्तों के बीच आस्था का केंद्र है। इस स्थान को गरुड़ तीर्थ के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही गुटकेश्वर महादेव के नाम से भी लोग इसे जानते हैं। मंदिर एक अखंड चट्टान से बना हुआ है और सातवीं शताब्दी में इसे बनाया गया था। फिर 18वीं शताब्दी में देवी अहिल्या माता ने इसका पुनर्निर्माण का आदेश दिया था। इस मंदिर में शिवलिंग का जल अभिषेक गोमुख से होता है। यहाँ शिवरात्रि पे हमेशा मेला भी लगता है।
आइए अब चलते हैं विजासन माता मंदिर। कहते हैं विजासन माता मंदिर का इतिहास एक हजार साल पुराना है। यहाँ देवी के नौ स्वरूप विद्यमान हैं। किसी जमाने में आसपास काले हिरणों का जंगल होने और तंत्र मंत्र सिद्धि के लिए इस मंदिर की खास पहचान रही है। पूर्व में माता चबूतरे पर विराजित थी। मंदिर का निर्माण इंदौर के महाराजा शिवाजीराव होलकर ने 1760 में करवाया था। विजासन माता को सौभाग्य और पुत्रदायिनी माना जाता है। इसके चलते विवाह के बाद यहाँ प्रदेश ही नहीं बल्कि देश भर से नवयुगल माता के दर्शन और पूजन के लिए आते हैं। बताया जाता है कि आल्हा उदल ने भी मांडू के राजा को हराने के लिए माता से मन्नत मांगी थी। साधारण मिट्टी पत्थर के चबूतरे पर विराजमान माता के नौ स्वरूपों के लिए होलकर शासन ने यहाँ मराठा शैली में मंदिर का निर्माण कराया था। बाद में कई विकास कार्य भी हुए। चैत्र और शारदीय नवरात्र में मंदिर में मेला भी लगता है। एक अनुसार के मुताबिक आइए अब चलते हैं इंदौर के रंजित हनुमान मंदिर में, जहां लोग साल भर अपनी जीत का आशीर्वाद लेने के लिए जाते हैं। रंजित हनुमान जी के मंदिर की विशेषता ये है कि यह हनुमान जी ढाल और तलवार लिए विराजमान हैं। ये विश्व का एकमात्र ऐसा हनुमान मंदिर है जहां हनुमान जी अपने हाथ में ढाल और तलवार के साथ खड़े हैं और उनके चरणों में अहि रावण है। इस मंदिर की स्थापना सवा सौ साल पहले की गई थी। एक पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार दो राजाओं की लड़ाई में एक राजा जंग हारने के कगार पर पहुंच गया था। भागते हुए वह भर्तहरि गुफा में पहुंचा, जहां एक महात्मा अपने ध्यान से लिप्त थे। राजा काफी देर यहाँ बैठा रहा और जब महात्मा अपने ध्यान से मुक्त हुए तब उन्होंने राजा को कुछ रोटी के टुकड़े दिए और कहा कि इन्हें रास्ते में डालते जाना और जब तक ये खत्म ना हो जाए पीछे मुड़कर मत देखना। जहाँ ये टुकड़े खत्म होंगे वहाँ तुम्हें एक मंदिर मिलेगा और वहीं तुम्हारी सारी परेशानियाँ दूर हो जाएगी। राजा ने महात्मा के कहे अनुसार ऐसा ही किया और जिस मंदिर के बाहर रोटी के टुकड़े खत्म हुए वो हनुमान जी का मंदिर था। राजा ने पीछे मुड़कर देखा तो एक बड़ी सी सेना उसके पीछे थी। उसने फिर युद्ध किया और उसे विजय हासिल हुई। और ये मंदिर दिनों दिन लोगों के बीच लोकप्रिय होते जा रहा है और लोग इस मंदिर में जाके अपनी परेशानियां और सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। भारत में अन्नपूर्णा मंदिर कई सारे हैं, लेकिन इंदौर का अन्नपूर्णा मंदिर अपने आप में अलग है। इसलिए तो भक्तों के साथ साथ पर्यटक भी इस मंदिर की ओर खींचे चले जाते हैं। हम सभी के जीवन में भोजन का अपना एक अलग ही महत्व है। कोई भी इसके बिना जीवित नहीं रह सकता। इसलिए भोजन हिंदू धर्म में भगवान के रूप में पूजनीय है। हिंदू धर्म में अन्नपूर्णा देवी को भोजन की देवी माना गया है और ये इंदौर का सबसे पुराना मंदिर भी है।
इस मंदिर में माँ अन्नपूर्णा की तीन फुट ऊंची संगमरमर की मूर्ति है, साथ में कालका माता जी की मूर्ति भी है और अविश्वसनीय वास्तुकला विश्व प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर से प्रभावित है। मंदिर का प्रवेश द्वार बहुत ही प्रभावशाली है। मंदिर के मुख्य द्वार पर चार बड़े हाथियों की मूर्ति है। मंदिर परिसर के भीतर अन्नपूर्णा, शिव, हनुमान और काल भैरव भगवान को समर्पित मंदिर भी है। और नवरात्रि में इस मंदिर में भक्तों की बहुत भीड़ होती है। तो आप कभी भी इंदौर आए तो इन पांचों मंदिरों के दर्शन जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। और आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें।